नमस्कार, आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वाराणसी के दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने 186 करोड़ की लागत से बने रुद्राक्ष अंतर्राष्ट्रीय सहयोग सम्मेलन केंद्र का उद्घाटन किया है। ऐसे में अब लोगों के मन में इस कन्वेंशन सेंटर की खासियतों के बारे में जानने की उत्सुकता है। दुनिया के सबसे प्राचीन शहरों में से एक वाराणसी के सिगरा में इस रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर को जापान के सहयोग से बनाया गया है। इस सेंटर में इंडो जापान कला और संस्कृति की झलक देखने को मिलेगी। Rudraksh convention centre Kashi Kyoto programme के तहत जापान और भारत की दोस्ती का एक बेमिसाल नमूना है। आपको बता दें कि रुद्राक्ष को जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी ने फंडिंग की है। जापान ने रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर के निर्माण के लिए करीब 200 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद की है। शिवलिंग की आकृति का ये कन्वेंशन सेंटर वाराणसी के सिगरा में बना है और इसका नाम वाराणसी शहर के मिजाज की तरह ही है। ये बेहद मॉडर्न और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से लैस है। यहाँ आप रुद्राक्ष की तस्वीरों से उसकी भव्यता का अंदाजा लगा सकते हैं। बता दें कि इस कन्वेंशन सेंटर में स्टील के 108 रुद्राक्ष के दाने भी लगाए गए हैं। सनातन परंपराओं के मुताबिक रुद्राक्ष की माला में 108 दाने होते हैं। ऐसे में जितना शानदार ये कन्वेंशन सेंटर है, उतनी ही इसकी खूबियां भी हैं। इस कन्वेंशन सेंटर में 120 गाड़ियों की बेसमेंट पार्किंग है। यहाँ एक विशालकाय हॉल है जिसमें वियतनाम से मंगाई गई कुर्सियां हैं। लगभग 1200 लोग एक साथ इस हॉल में बैठ सकते हैं। बता दें कि दिव्यांगों के लिए भी दोनों दरवाजों के पास 6-6 व्हील चेयर्स का इंतजाम भी किया गया है। वहीं शौचालयों को दिव्यांगजनों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। बता दें कि इसके अलावा इस कन्वेंशन सेंटर में ग्रीन रूम भी बनाया गया है। यहाँ 150 लोगों की क्षमता वाले दो कॉन्फ्रेंस हॉल या गैलरी भी हैं, जो दुनिया के सबसे अप टू डेट डिवाइसेस से लैस हैं। इन हॉल्स को जरूरत के मुताबिक घटाया या बढ़ाया भी जा सकता है। इस सेंटर में छोटा जापानी गार्डन भी बनाया गया है। साथ ही 110 किलोवाट की ऊर्जा के लिए इसमें सोलर प्लांट भी लगा है। वहीं दीवारों पर लगे ईंट भी ताप रोकने का काम करते हैं। साथ ही रुद्राक्ष को एयर कंडीशन रखने के लिए इटली के उपकरणों को दीवारों पर लगाया गया है। इसके निर्माण में फ्लाई ऐश का इस्तेमाल भी किया गया है। इसके अलावा रुद्राक्ष में सीसीटीवी का जगह-जगह इस्तेमाल किया गया है और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए गए हैं। इसका निर्माण 10 जुलाई 2018 से शुरू हुआ था, लेकिन अब भारत जापान की सहभागिता और दोस्ती का प्रतीक रुद्राक्ष बनकर तैयार हो चुका है। रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर को पर्यावरण के अनुकूल तैयार किया गया है, लिहाजा ये ग्रीन बिल्डिंग के तौर पर जाना जाएगा। उम्मीद है ये खबर आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और भी ताजा अपडेट्स के लिए बने रहिए India Public Khabar के साथ। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।